नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूँ Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, बहुत सारी हीलिंग विधाओं को हमने सीखा है, reiki healing, angel therapy, Lama Fera, pranic healing और न जाने क्या क्या। सभी में एक कॉमन चीज़ होती है, वो है सात चक्र। जैसे कि आज मैंने ये सात चक्र वाली टी शर्ट भी पहनी हुई है, ये मैंने ऋषिकेश से ली थी। जो लोग भी ऋषिकेश गए हैं कभी, हरिद्वार ऋषिकेश गए, उनको अच्छे से पता है, ऐसी टी शर्ट वहाँ मिलती है, ऐसे कुर्ते वहाँ मिलते हैं, तो वहाँ से मैंने ली है। तो सात चक्र को हम हील करते हैं, सात चक्रों को हम ऊर्जा से भरते हैं। स्वयं की ध्यान की ऊर्जा से हम खुद को शक्तिशाली बनाते हैं, या जब हम किसी मरीज़ के या किसी रिसीवर के सात चक्रों को हील कर रहे होते हैं तो अलग-अलग विधाओं का हम प्रयोग करते हैं। आज हम चर्चा करेंगे कि कैसे क्रिस्टल से, कैसे 7 चक्रा पिरामिड से हम सात चक्रों को हील करते हैं। तो आज के इस पूरे अध्याय में हम इन सातों चक्रों को समझेंगे और इन सातों चक्रों को, सातों चक्रों से जुड़े हुए इन पिरामिड्स को समझेंगे। ये छोटे-छोटे पिरामिड हैं जो कि जिसमें सारे पिरामिड में Reiki healing के सिंबल्स बने हुए हैं। तो कोई भी रेकी हीलर इन पिरामिड्स के ज़रिए कैसे कैसे हीलिंग कर सकता है, ये आज की वीडियो में मैं सिखाऊंगा। आइए समझते हैं 7 चक्रा से जुड़े हुए crystals का किन किन रूपों में इस्तेमाल करते हैं हम हीलर्स। जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी तो मैंने पिरामिड की चर्चा की थी, आप टम्बल्स भी ले सकते हैं। पिरामिड एक पर्टिकुलर ज्योमेट्रिकल शेप होता है, टम्बल्स का कोई शेप नहीं होता, तो आप उसकी ऊर्जा को अपने अनुसार एक शेप देते हो। ये लामा फेरा स्टिक है, अर्थ स्टिक कहते हैं, जिसमें 7 चक्रा के यही crystals जड़े हुए हैं। या फिर ये पेंसिल, इस पेंसिल में भी 7 चक्रा के पिरामिड जड़े हुए हैं। इन सबका उपयोग वही है बेटा, अलग-अलग हीलर्स अलग-अलग तरीके से हम इसको हील करते हैं, किस में हम ज़्यादा कंफर्टेबल हो पाते हैं ये उस पर डिपेंड करता है। कभी-कभी ये होता है कि इसकी ऊर्जा ख़त्म हो जाती है तो हमें दूसरे वाले को उठाना होता है। कभी-कभी ऐसा होता है जब ये डिस्चार्ज हो चुका होता है, चार्जिंग के लिए हम उसको रख के हम दूसरे वाले crystals को उठाते हैं। crystals वही हैं, मतलब अलग-अलग आकृति को। एंजल हीलर एंजल के शेप के crystals का इस्तेमाल करते हैं, लामा फेरा हीलर्स माला के रूप में इन crystals को रखते हैं।
नॉर्मल जो एक शुरुआती समय में जो हीलर्स होते हैं, जो प्राणिक हीलिंग करते हैं या केवल हाथों से हील करते हैं या सिंबल्स से हील करते हैं, वो ये अर्थ रखते हैं अपने साथ, सबसे ज़्यादा उनको ये कंट्रोल देता है। या सिंगल एक पिरामिड, अगर सातों अलग-अलग पिरामिड नहीं रखना चाहते तो सिंगल पिरामिड रखते हैं। <clears throat> माला के रूप में हम इसे, पेंडेंट के रूप में हम सारे crystals को अपने गले में इस तरह से धारण करते हैं, है ना। या फिर इसे ही ट्री ऑफ लाइफ नाम दिया गया है इन crystals को। इसको इस तरह से हम अपने गले में इस पेंडेंट को रखते हैं। अगर पेंसिल के फॉर्म में रखते हैं तो ऐसे रखते हैं। तो अलग-अलग समय में अलग-अलग लोगों को एक हीलर सजेशन देता है कि कौन से तरह के पेंडेंट को वो अपने गले में धारण करें। जैसे कि आप मेरे गले में अभी देख रहे हैं, 7 चक्रा के साथ लावा को मैंने धारण किया हुआ है कि जिस तरह की हीलिंग प्रैक्टिस अभी मैं कर रहा हूँ उसमें मुझे बहुत सारी नेगेटिविटी को झेलना होता है, तो मैं इस तरह के crystals को धारण किया हुआ हूँ। हाथों में भी वैसे ही तरीके के crystals मैंने धारण किए हैं कि नकारात्मक ऊर्जा को कैसे झेल सकें। तो सारे crystals अपने अपने तरीके से एक ही काम को करने का अलग-अलग तरीका है, क्योंकि सबसे ज़्यादा आप पिरामिड को पसंद करते हैं, ज़्यादातर हीलर्स पिरामिड पसंद करते हैं, तो वो क्योंकि वो सहज भी है, सरल भी है। अब एक सिंगल पिरामिड का अगर प्रयोग करते हैं तो आपका जो रिसीवर है जिसको आपने लेटा करके रखा हुआ है, बेटा देखो कंफ्यूज मत होना, क्योंकि ज़्यादातर आज के समय में दूरस्थ तरह की उपचार संभव है, किया जाता है, तो हर बार आप अपने रिसीवर को अपने पास नहीं बुला सकते। तो उस कंडीशन में हम दुरुस्त कैसे करेंगे वो भी बताएंगे। लेकिन क्योंकि हमने एक वॉलंटियर को यहाँ लिटा रखा है, इनकी कोई हीलिंग नहीं हो रही है, ये हमारे संस्था के ही सदस्य हैं, तो हम उनके ऊपर जैसे सिंगल पिरामिड को अगर हम रख कर के हील करते हैं तो दो तरीके से हील करेंगे। या तो इनके अनाहत चक्र में इसे रख देंगे, मतलब कि हार्ट चक्र में रख देंगे, क्योंकि वो सबसे बीच होता है, तीन ऊपर तीन नीचे, बीचों बीच रख करके इसकी ऊर्जा को सातों चक्रों में हम अपने हाथों से फैलाएंगे। या फिर ज़्यादा जो प्रभावशाली तरीका है, ये अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो रखी है तब तो आप ये कर सकते हैं। ज़्यादा प्रभावशाली तरीका जिसमें आपको ज़्यादा ध्यान लगाना नहीं पड़ेगा वो ये है कि पहले सहस्त्रार चक्र में रख के हील करें, फिर उसे ही आज्ञा चक्र में रख करके हील करें, फिर उसे ही विशुद्धा चक्र में रख करके हील करें, उसे ही अनाहत चक्र में, उसे ही मणिपुर चक्र में, उसे ही स्वाधिष्ठान चक्र में, उसे ही मूलाधार चक्र में। अर्थ के साथ भी आप ऐसे ही कर सकते हैं। अर्थ के साथ जनरली जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो अर्थ को हम हाथ में रख करके ऊर्जा को उनके सहस्त्रार चक्र में, फिर आज्ञा चक्र में, फिर विशुद्धा चक्र में, फिर अनाहत चक्र में, फिर आगे के चक्र में लेकर के जाते हैं। आज जैसा कि हम चर्चा था कि पिरामिड्स को कैसे रखेंगे, तो पिरामिड्स को बेटा इन सब का नाम सबसे पहले आप स्क्रीन में लिख देना बच्चे लोग, ठीक है। इस, इस सारे जो क्रिस्टल का इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादातर इन्हीं क्रिस्टल्स का इन चक्रों पर इस्तेमाल करते हैं। ऐसा नहीं है कि और भी क्रिस्टल्स नहीं होते, एक चक्र के लिए तीन से चार क्रिस्टल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो सबसे जो अच्छा मुझे लगता है, मैंने उन्हें चुन के रखा हुआ है। तो सहस्त्रार चक्र के लिए जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो है लेब्राडोराइट। फिर आज्ञा चक्र के लिए मुझे एमेथिस्ट सबसे अच्छा लगता है, माला के रूप में भी मैं इसे ही धारण करता हूँ या करने के लिए कहता हूँ। विशुद्धा चक्र के लिए सोडालाइट क्रिस्टल हम ये यूज़ कर रहे हैं। ये क्रिस्टल सबसे अच्छा इसलिए है बेटा, ये पिरामिड इसलिए क्योंकि सब में हमने अलग-अलग, अ, चक्रों में हमने इसे रख दिया है और इसमें रेकी हीलिंग के सिंबल्स बने हुए हैं, चौकोरे, सेहेकी, होंशाजेशन एंड डाइकोमियो, इसलिए ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। फिर हार्ट चक्र के लिए ग्रीन एवेंचुरिन, सोलर प्लेक्सस चक्र के लिए जिसे मणिपुर चक्र कहते हैं, येलो सिट्रिन, इस तरह से हम रख दिए। इसी तरह से स्वाधिष्ठान चक्र और मूलाधार चक्र में रख देंगे। स्वाधिष्ठान चक्र के लिए हम इस्तेमाल करते हैं सनस्टोन और रेड जैस्पर। तो ये सारे क्रिस्टल्स हम इस रिसीवर के लिए हम उनके शरीर में इस तरह से बिछाते हैं, लेकिन हमेशा तो ये उपलब्ध नहीं हो पाएगा, है ना। तो हम हीलर्स सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं जो तकिए का या फिर किसी पुतले का, कोई कपड़े से बना हुआ पुतला या चादर को मोड़ करके ऐसे रोल करके जो बनाते हैं एक आदमी का शेप या एक शेप बना करके उससे हम ले लेते हैं। देखो ये भी एक वस्तु की तरह ही यहाँ पे पड़ा हुआ है ये शरीर भी, तो वैसे ही हम तकिए को उनका रूप देते हैं। तो आइए हम तकिए का रूप देते हैं। तो इस तकिए को हम इस शरीर के, इस रिसीवर का प्रतिरूप मानते हैं। हम हीलर्स एक तकिए को बहुत सारे लोगों का प्रतिरूप मान सकते हैं, बना सकते हैं। एक पुतले को बहुत सारे रूप, लोगों के लिए प्रतिरूप बना सकते हैं। लेकिन मेरी सलाह यह है बेटा कि जब तक एक इंसान की हीलिंग हो रही है उसके लिए एक अलग तकिया रखें, क्योंकि हमारे मन को अगर आप अंदर से सधे हुए फोकस करना अच्छे से जानते हैं, अपनी चेतना में इस तकिए को अलग-अलग समय के लिए अलग-अलग लोगों के लिए अलग करना जानते हैं अपने मन में, तब तो कोई दिक्कत नहीं है ना, क्योंकि ये वैसी वाली बात है कि एक ही चेहरे के दस लोग हैं। अब आप मुझे अभी Dhairyawan के रूप में जानते हैं, दस मिनट बाद या आधे घंटे बाद रमेश के रूप में कैसे स्वीकार करेंगे, फिर सुरेश के रूप में कैसे स्वीकार करेंगे, फिर मानसी, नीलिमा, लीना के रूप में मुझे कैसे स्वीकार करेंगे। तो हमारा जो मन है वो थोड़ा सा कंट्रोल अगर आप सही से कर सकें कि अब आपने ये कह दिया कि अब से ये Dhairyawan नहीं लीना है या रामेश्वरी है, तो आप उसके बाद से मुझे रामेश्वरी के रूप में लेके चल सकें। अगर इतनी चेतना आ गई है, जो कि कुछ समय बाद आ जाती है, जितनी प्रबलता आ जाती है, शक्ति आ जाती है दिमाग की, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। तो इस तकिए को आपने अभी मान लिया है कि ये रामेश्वरी है, रामेश्वरी का प्रतिरूप है। अब मैंने इस तकिए को रामेश्वरी के ऊपर ही रख दिया है ताकि वीडियो शूटिंग के समय समझा सकें, ताकि आपका दिमाग उसे पकड़ सके। अब मान लेते हैं कि रामेश्वरी अपने घर में लेटी हुई है और आपने इस तकिए के ऊपर सातों चक्रों को रखा और अब सातों चक्रों पर एक एक करके आपने हीलिंग भेजी। जिस रीज़न से भी आप हील कर रहे हैं उससे ज़रूर ध्यान करें किस कारण से आप उसके चक्रों को हील कर रहे हैं, उस वो चेतना आपके अंदर बिल्कुल होनी चाहिए। और उस समय जो भी crystals आप धारण करते हैं उन crystals को ज़रूर धारण करना। जैसे कि मैं हमेशा बताता हूँ बेटा, crystals में अपनी ऊर्जा नहीं होती, crystals बैटरी की तरह काम करते हैं। ये उस तरह की ऊर्जा को सोखने के लिए बना है, उसमें वो क्षमता है कि ये उस तरह की ऊर्जा को सोख लेता है। जैसे कि स्पंज पानी को सोख लेता है, लोहा गर्मी और ठंडी को सोख लेता है, मिट्टी मिट्टी पानी को सोख लेता है और कुछ समय बाद सूख भी जाता है। मतलब पानी को उसने सोखा भी और पानी उसके अंदर से उड़ भी गया। तो वैसे ही इन सारी crystals में ऊर्जा ये सोखते हैं और कुछ समय बाद वो ऊर्जा उसमें से डिस्चार्ज भी हो जाते हैं, वातावरण में चले जाते हैं, वापस ब्रह्मांड में विलीन हो जाते हैं। क्योंकि ऊर्जा का ऊर्जा कहीं कैद नहीं होती, कहीं नहीं रुकती, वो बस अपना रूप स्वरूप बदल रही होती है। तो आप बोलेंगे कि अगर ये crystals आपने ले लिया और ये हमेशा वैसा ही काम करे, तो नहीं, नहीं ऐसा हो सकता। हाँ, लेकिन इन crystals को आप धारण करके वह सारे काम कर रहे हैं, जैसे कि हीलिंग कर रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं, यज्ञ हवन पूजन मंत्र जाप कर रहे हैं या सत्संग कर रहे हैं अच्छी जगह पे बैठे, तो इन crystals के सामने अगर वैसी ऊर्जा निकलेगी किसी भी माध्यम से, चाहे सत्संग के माध्यम से, भजन कीर्तन के माध्यम से, मंत्र जाप के माध्यम से, या हीलिंग कर रहे हैं या फिर ध्यान कर रहे हैं, समाधि की अवस्था में पहुंच रहे हैं, तो उस कंडीशन में वैसी ऊर्जा वहाँ निकलनी शुरू हो जाती है। तो उस ऊर्जा को ये वातावरण में तो ऊर्जा उड़ ही रही है, तो उस ऊर्जा को ये सोख लेता है, ये crystals सोख लेते हैं, ये crystals सोख लेते हैं। ये बिल्कुल वैसा है मेरे बच्चे कि आपने अपने पानी के बॉटल में, अपने पानी के बर्तन में पानी भर लिया। अब ये बताओ, अगर ये मैं कहूँ कि ये जो पानी का पात्र है इसमें ये आपकी प्यास बुझाता है, बिल्कुल सही है, एक तरह से बिल्कुल सही बात है, ये आपकी प्यास बुझाता है, लेकिन बिना पानी के ये प्यास नहीं बुझाता। हाँ, इस पात्र में वो क्षमता है कि वो पानी को धारण कर सकता है अपने अंदर, जितनी भी इस, इसकी धारक क्षमता है उतना पानी धारण कर सकता है। तो ये आपकी प्यास भी बुझेगी, लेकिन इसमें का पानी ख़त्म भी होगा। लेकिन जहाँ भी बारिश हो रही है, जहाँ भी नल खुला हुआ है, जहाँ भी पानी का स्रोत है, वहाँ अगर आप इसको लेकर के जाओगे तो ये पानी भर लेगा, है ना। तो मुद्दा ये है कि crystals में अपनी क्षमता नहीं होती, क्रिस्टल में वह क्षमता होती है कि उस तरह की ऊर्जा को वो अपने अंदर धारण कर सके। मेरे ख्याल से इतने अच्छे से समझ, समझाने से तो आप समझ ही गए होंगे कि क्या कर रहे हैं। तो इन पिरामिड्स को हम इस तरह से प्रयोग करते हैं। दूसरा तरीका है, हम इसको क्रिस्टल ग्रिड बना करके प्रयोग करते हैं, है ना, क्रिस्टल ग्रिड बना के प्रयोग करते हैं। अब बहुत लोग ये कंफ्यूज होते हैं कि <clears throat> सीक्वेंस कैसा रहेगा, मूलाधार से यहाँ तक। सीक्वेंस को लेके कभी डरने की आवश्यकता नहीं है, सीक्वेंस आप कैसे भी रख सकते हैं, लेकिन अगर सीक्वेंस रखने की इच्छुक ही है तो मूलाधार से शुरू करके सहस्त्रार चक्र तक आप सीक्वेंस बना करके रख लीजिए। मूलाधार और सहस्त्रार आपस में जुड़ जाएंगे। मैंने अभी पिरामिड को बनाया और ये है आपके टम्बल्स। अब देख के कंफ्यूज नहीं होना कि दोनों को बनाना पड़ेगा क्या, नहीं बेटा, दोनों में से एक को हीलिंग कर रहे हैं तो दोनों में से एक को, दोनों है तो दोनों रख लीजिए, अच्छी बात है। एक हीलिंग के काम आएगा, दूसरा चार्ज होने लगेगा, जैसा कि मैंने कहा है ना। तो <clears throat> लेकिन इन पिरामिड ग्रिड बनाते हैं तो बीच में एक 7 chakra पीरामिड ज़रूर रखते हैं, चाहे 7 chakra पीरामिड रखो, चाहे 7 चक्रा का हार्ट रखो, चाहे 7 चक्रा का अर्थ रखो, पृथ्वी धरा रखो, प्लेनेट रखो, अर्थ भी बोलते हैं, प्लेनेट भी बोलते हैं, ग्रह भी बोलते हैं, या 7 चक्रा का ये आपका पेंडेंट रख लो जिसको हम ट्री ऑफ लाइफ कहते हैं, या पेंसिल रख लो, या कुछ नहीं है आपके पास तो अपनी माला को रख लो। आप वैसी कोई चीज़ रखोगे बीचों बीच जिसमें सारे crystals एक साथ जड़े हुए हैं, सारे crystals एक साथ जड़े हुए हैं। तो हम कैसे ग्रिड तैयार कर रहे हैं? अलग-अलग सातों चक्रों की ऊर्जा अलग-अलग जगह से आएगी और इसमें केंद्रित हो जाएगी और एक दिशा में फ्लो होगी, या फिर ऊर्जा एक दिशा से ऊपर से नीचे की तरफ आएगी और इसके बाद यहाँ से इनमें जा कर के वो सारी ऊर्जा इन सब में स्टोर हो जाएगी। तो सिंपल है बहुत, या तो हम यहाँ से ऊर्जा बाहर ले जा रहे हैं या तो बाहर से ऊर्जा अंदर ला रहे हैं। बहुत सारे कंडीशंस में हम इस तरह से उपयोग करते हैं। एंजल हीलर इस तरह से ग्रिड बनाते हैं, अपने एंजल्स को रख के ग्रिड बनाते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि लिटा के रखें, खड़े रखते भी हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना कि अरे इसको खड़े रखेंगे कि इसको ये रखेंगे। ग्रिड बनाने के लिए पावर ग्रिड इस तरह होता है। कोई भी ग्रिड बनता है तो चारों तरफ उसको तोड़ कर रखते हैं और उसी का समूर्त रूप को, उसी का एक, एक मुश्त जो रूप होता है, जो एकल रूप होता है, उसको बीच में रखते हैं। इस तरह से क्रिस्टल ग्रिड पूरी होती है। जनरली क्रिस्टल ग्रिड में हम ऊर्जा को एक आयाम पे घुमाते हैं और उस सारी तैयार की हुई ऊर्जा को हम एक साथ किसी एक दिशा में भेज देते हैं। इसके लिए इसी इसमें ची बॉल का इस्तेमाल नहीं होता है, ऊर्जा का सीधा कनेक्शन होता है। मतलब ऊर्जा यहाँ से निकलकर वहाँ जा रही है। ऊर्जा तब तक ही फ्लो करेगी जब तक आपने ये ग्रिड बना करके रखा हुआ है और ग्रिड से ये ऊर्जा वहाँ फ्लो हो रही है। तो जब तक ये ऊर्जा वहाँ फ्लो होते रहेगी तब तक आपने जो चेतना दी है, जो कामना दी है, जो दुआएं दी है या जो भी आपने अफर्मेशन कहा है, वैसे ही विचारों की ऊर्जा उस जगह पे जा रही होगी। फिर आप भविष्य के किसी काम को लेकर के कोई बात हो, किसी की तबीयत को लेकर के हो, किसी के रिश्तों को लेकर के हो, किसी के धन संपत्ति, किसी के वास्तु को लेकर कोई भी इच्छा करके आप ऊर्जा भेजते हैं ग्रिड बना करके, तो ये ऊर्जा वहाँ कंटिन्यू जा रही होती है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा बेटा, ये सोर्स नहीं है, ये टैंकर है, पानी की टंकी, पानी का बॉटल है, समझ लो। सोर्स नहीं है। सोर्स कौन है? ये यूनिवर्स। और उस सोर्स से ऊर्जा को खींचने वाली मशीन, सबसे बड़ी मशीन जो है, जो जिसको हम ट्यूबवेल या पंप कह सकते हैं, वो पंप है स्वयं आप।
मतलब इस महान यूनिवर्स से हम ऊर्जा को खींचते हैं और अपने हाथों के माध्यम से उस पानी को, उस ऊर्जा को इसमें भेजते हैं और ये उस ऊर्जा को अपने अंदर धारण कर लेता है। तो मेरे ख्याल से इस सारे crystals का प्रयोग कैसे करना है आपने समझ लिया। लोगों पे किसी इंसान की हीलिंग करनी है तो उसको सातों चक्रों पर रख दीजिए और उसे किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को हील करना है तो क्रिस्टल ग्रिड बना करके उन तक भेजिए। तो आशा करता हूँ ये अध्याय बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बेटा एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो भी crystals आपके पास है हीलिंग करने के टाइम उनको अपने धारण कर लिया करें, चाहे गले में धारण करें चाहे हाथों में धारण कर लें, है ना। और अपने आसपास अपने क्रिस्टल, सारे crystals को रखें। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे आपके पास काफ़ी सारे क्रिस्टल होंगे, तो अपने लिए एक कमरा ही अलग करके रखें। आप जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, जो लोग मुझे नहीं जानते, उनको देख के ये लग रहा होगा कि कैसे फटे पुराने चादर में बच्चे को लेट, लिटा दिया है। तो और जो लोग पहले से जानते हैं वो लोग कमेंट में इसका आंसर भी दे सकते हैं, क्योंकि ये जो ध्यान का जो दरी है, एक समय में मैंने चार, बहुत चार पैसे जोड़ करके लिए थे और पहली बार लिया था तो उस टाइम उतनी क्षमता नहीं थी ले सकने की, ले तो लिए थे लेकिन कभी ये नहीं सोचा था कि अब इसको नहीं बदला जा सकता, ये सबसे कीमती है। मतलब कि ये हो गए आज तेरह चौदह साल, चौदह साल हो गए शायद, है ना? हाँ, चौदह साल हो गए, चौदह सालों से ये हमारे पास है। अब यही मतलब कि नए से नए दरी भी या चादर भी या आसन भी कोई हमें गिफ्ट करे, कोई मुझे गिफ्ट करे तो मैं उसको स्वीकार तो ज़रूर करूँगा, लेकिन आप जैसे ही मेरे जो सीख, सीख रहे हैं मुझसे, जो मेरे शिष्य हैं, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, उनको भेंट स्वरूप कुछ ना कुछ उनको मुझसे चाहिए रहता है कई बार, तो वो ले जाते हैं। मैं सब दे देता हूँ, ये नहीं दे सकता क्योंकि ये मेरे गुरुओं से मिला हुआ आशीर्वाद है, तो फट गया है, पुराना हो गया है, लेकिन सबसे ज़्यादा शक्तिशाली यही है क्योंकि इसी में ही मैं अपना ध्यान करता हूँ, अपना, अपनी हीलिंग प्रैक्टिस करता हूँ। और कई सूरत में हमारी ऑफिस के बच्चे लोग जानते हैं कि मैं सोता भी आराम भी इसी में ही करता हूँ, <laughs> है ना जी? <laughs> तो चलो बेटा, ये आज का ये जो हमारा पूरा ये सेशन था, जो कि असली सेशन का रूपांतरण था, मैं किसी की हील नहीं कर रहा हूँ। ये लड़की यहाँ सो गई है, मुझे पता है, आ, <laughs> सही में सो गई है। तो <laughs> चलिए चर्चा पूरी हो गई, इसको उठा लीजिए जी। और आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और क्रिस्टल ग्रिड का कैसे प्रयोग करना है, कैसे crystals का प्रयोग करना है, ये आने वाले समय में और सीखते रहेंगे, है ना। तो अगर कोई ज्ञान सीख लिया, समझ लिया, तो इसके लिए एनर्जी एक्सचेंज ज़रूर करना। गाय को चारा खिलाना या कुत्तों को रोटी खिला देना या किसी भूखे को कुछ खिला देना, चींटियों को दाना डाल देना, कोई भी एक काम कर देना ताकि एनर्जी एक्सचेंज पूरा हो जाए, क्योंकि आपने क्रिस्टल का ये ज्ञान को ग्रहण किया है। ठीक है जी, तो ज़रूरी बातें हो गई। आशा करता हूँ ये ज्ञान आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और कभी भी कोई ऐसी हीलिंग प्रैक्टिस करना हो तो पानी ज़रूर पी लें, पहले पानी पी लें। शरीर के आपके अन्नमय कोश में पानी भरा होना चाहिए। ठीक है जी, तो चलिए मिलते हैं आने वाले अध्यायों में। तब तक के लिए नमस्ते आए जी।